तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जैसे मेरे पास ये एक मशीन है, केटी की मशीन है, और ये केटी की ही बात नहीं कर रहे, कोई भी मोबाइल फ़ोन को जो रिपेयरिंग करने के लिए जो हम लोग यूज़ करते हैं, जिसको हम लोग डिस्प्ले सेपरेटर मशीन बोलते हैं। जैसे ये देखिए, अगर ये मशीन तुम्हारी कल को ख़राब हो जाती है, काम करनी बंद कर देती है, तो इस मशीन के अंदर कुछ नहीं लगा होता। तीन चीज़ें होती हैं, एक तो ये कंट्रोलर लगा हुआ है, दूसरा तुम्हारी ये वैक्यूम की मोटर लगी होती है, और तीसरा ये पावर सप्लाई लगा हुआ है। तो दोस्तों ये पावर सप्लाई अगर ख़राब हो जाती है, जैसे ये देखेंगे इसकी पावर सप्लाई ख़राब हो गई थी, इस पावर सप्लाई में लिखा था कि एस पच्चीस बारह, पच्चीस बारह का मतलब होता है बारह वोल्ट दो एम्पियर करंट ये आउटपुट करेगी और दो सौ बीस वोल्टेज ए सी लेगी। ये हमारी नई पावर सप्लाई हम लोग लेकर के आए हैं, बारह वोल्ट दो एम्पियर जो आउटपुट करने वाली है। हम लोग इसके अंदर कैसे फिट करेंगे, सबसे पहली बात क्या है, इसमें जो पहले साइड का हिस्सा होता है ये आपका इनपुट होता है और ये वाला हिस्सा जो होता है आउटपुट होता है। अगर यहाँ पर लिखेंगे एक नंबर, दो नंबर, और ये तीन नंबर कुछ नहीं, चार नंबर और पाँच नंबर, ये कनेक्टिविटी के पिन दिए हुई है। तो ये हमारा इनपुट होता है और ये हमारा क्या होता है, आउटपुट होता है। हम लोग सबसे पहली बात क्या करेंगे, इसके पेच जो है वो खोलेंगे। बस नॉर्मल सी पावर सप्लाई है, इसकी आपको कनेक्टिविटी कर देनी है और कोई बात नहीं है। अगर ये मशीनें ख़राब हो जाती हैं और मार्केट में आप ठीक कराने जाएंगे तो इसका आठ सौ हज़ार रुपये तक लोग रिपेयरिंग कर लेते हैं। लेकिन हमारे जो स्टूडेंट लोग होते हैं वो खुद भी रिपेयर कर सकते हैं या वीडियो के माध्यम से देख करके भी रिपेयर कर सकते हैं। ये पावर सप्लाई में तुम्हारा इनपुट होता है, ये इनपुट सप्लाई को इसके अंदर डालना है। ये हमारा कनेक्ट हो गया। उसके बाद फिर ये आपका एक आउटपुट का लाइन ये दिया हुआ है, हम लोग इस लाइन को लगाएंगे।
उसके बाद फिर इसकी मोटर की बारह वोल्ट की आउटपुट सप्लाई होती है। इस आउटपुट सप्लाई को हम लोग यहाँ पर लगाते हैं। उसके बाद फिर हम लोग दूसरे तार को लगाएंगे। ठीक, अभी हमारा कनेक्टिविटी हो गई, एस एम पी एस लग गया। एस एम पी एस लगने के बाद हम लोग मशीन का प्लग लगाएंगे। मशीन का सर प्लग लगाइए। ये देखिए, ये हमारा मशीन चालू हो गया है। अगर आप देखेंगे तो देखो मोटर चलने लगा और ये मशीन आपका चालू हो चुका है। तो ये हमारे क्या ख़राब था, इसका एस एम पी एस ख़राब हो गया था। हम लोग इसका टेम्परेचर सेट करेंगे, नब्बे, सौ, एक सौ दस, ये हमारा सेट हो गया। कुल मिलाकर के जो हमारी मशीन चलती है ये ढाई सौ वोल्ट करंट लेती है और बारह वोल्ट अगर हम कहीं से भी दे देंगे तब भी हमारा चालू हो जाएगा। इसको हम लोग एस एम पी एस बोलते हैं, स्विच मोड पावर सप्लाई। और बारह वोल्ट अगर आप कहीं से भी दे देंगे तब भी चालू हो जाएगा, क्योंकि मोटर जो आपकी लगी होती है बारह वोल्ट की लगी होती है। और ये आपका जो चलता है ये तुम्हारा बारह वोल्ट से चलता है। उसके बाद ये जो एलिमेंट लगा हुआ था ना, ये एलिमेंट को चलाने के लिए हाई पावर की ज़रूरत पड़ती है, ढाई सौ वोल्ट की ज़रूरत पड़ती है, एक सौ दस, एक सौ अस्सी, साठ वोल्ट की ज़रूरत पड़ती है, तभी एलिमेंट चलता है। ये एलिमेंट क्या काम करता है, ये गर्म करता है। अगर आप देखेंगे तो मैं दिखाना चाहता हूँ, ये आपका एलिमेंट लगा हुआ है। ये एलिमेंट ख़राब हो जाता है तो इसमें भी देखो एक तार एलिमेंट के डायरेक्ट चलता है, दूसरा तार यहाँ से माध्यम से आता है, दूसरा तार यहाँ के माध्यम से इसलिए आता है सिर्फ कनेक्टिविटी के लिए, मतलब कट ऑफ करने के लिए, चालू बंद करने के लिए आता है। और ये एलिमेंट आपका काम करता है। और इसमें एलिमेंट है, वैक्यूम मोटर है, ये एस एम पी एस है और ये कंट्रोलर है, बाकी टीन का डब्बा है। अगर आप देखेंगे तो साढ़े पाँच सौ रुपये का ये आता है। अगर जब बहुत सारा बल्क मिलेंगे तो और भी सस्ता मिलेगा। छः सौ रुपये की मोटर आती है, ढाई सौ रुपये का एलिमेंट आता है। और ये जो कंट्रोलर आता है ये भी मार्केट में मिल जाता है, तीन सौ रुपये का आता है। तो तीन सौ छः दो छः तीन नौ दो ग्यारह बारह और बारह छः अठारह और सौ रुपये का डब्बा दो सौ का, तो अठारह सौ दो हज़ार मशीन तैयार हो जाती है, जो मार्केट में हमको छब्बीस सत्ताईस सौ के होलसेल के रेट में मिलती है, वैसे तीन हज़ार चार हज़ार की मिलती है। हम चाहते हैं इस मशीन को खुद बना सकते हैं। और जितने भी सारे लोग ऐसे हैं जो लोग काम कर रहे हैं, अगर उनको कोई परेशानी कोई दिक्कत आती है तो मशीन के अंदर मोटर ख़राब हो जाए तो आप मोटर चेंज कर लीजिए, बारह वोल्ट की मोटर है। अगर आपके पास एस एम पी एस ख़राब हो जाता है तो एस एम पी एस ला करके चेंज कर लीजिए। और अगर आपके पास एलिमेंट ख़राब हो जाता है तो एलिमेंट भी ला करके चेंज कर सकते हैं। ये भी सारी चीज़ें मिल जाती हैं। तो दोस्तों जैसा कि वीडियो के माध्यम से मैंने आज आपको ये बताया है कि हमारी जो सेपरेटर मशीन होती है ख़राब हो जाती है तो उसको हम लोग कैसे रिपेयर करते हैं या उसके अंदर एस एम पी एस को कैसे चेंज करते हैं, इसका तरीका आज की वीडियो में मैंने आपको समझाया है कि एस एम पी एस को हम लोग कैसे चेंज करेंगे। ये एस एम पी एस ख़राब हो जाता है, इसके अंदर और भी चीज़ें देखो, अगर आप देखेंगे तो मैं खोल करके दिखाता हूँ। ये किट लगी होती है, प्लेट लगी होती है। ये आप चाहो तो इसको भी रिपेयर कर सकते हो, इसके अंदर कंपोनेंट आते हैं, लेकिन ये मोस्टली अगर रिपेयर नहीं होता तो आप ला करके नया डाल सकते हो, नया बाज़ार में मिलता है। ये देखिए इसके अंदर ये किट लगी होती है। ये किट जो होती है ढाई सौ वोल्ट करंट लेती है और पाँच वोल्ट करंट क्या करती है, आउटपुट करती है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया कि ये हमारी कैसे काम करती है, उसके बारे में मैंने आज आपको समझाया है। और इसमें से mostly S M P S ख़राब हो जाता है तो ये लाइट नहीं जलती तो समझिए इसके अंदर फ्यूज लगा होता है, ये ख़राब हो जाता है। लेकिन इसका फ्यूज चालू है। लेकिन ये हमारा क्या का इसमें फॉल्ट ये था कि ये चार से पाँच छः वोल्ट करंट आउटपुट कर रही थी, बारह वोल्ट प्रॉपर करंट आउटपुट नहीं कर रही थी। जब तक बारह वोल्ट करंट आउटपुट नहीं करेगा तो मोटर स्लो चलेगा, मोटर स्लो चलेगा तो वैक्यूम अच्छा नहीं बनेगा, तो काम्बो को अच्छे से पकड़ नहीं कर पाएगा।
तो चलो दोस्तों, अब मैं इसको फिट कर देता हूँ। फिट करने के बाद मैं आपको पूरा अच्छे से समझाता हूँ। तो देखो फिट कैसे करेंगे। फिट करने के लिए आप जो इस सब सप्लाई लेंगे, इस सप्लाई को यहाँ पर लगा देंगे। यहाँ पर देखेंगे ऐसे स्क्रू टाइट करने के लिए दिया हुआ है, तो स्क्रू टाइट करने के लिए आप इसको इधर रखेंगे, इसको ऐसे रखेंगे। ऐसे रखने के बाद स्क्रू को क्या कर देंगे, टाइट कर देंगे। उधर पकड़ो, हाथ लगाओ आकर के, ये इसे हम लोग टाइट कर देंगे, जिससे हमारा ऐसे एम्पेयर कर जाएगा। क्योंकि जब वैक्यूम होता है तो इसमें वाइब्रेशन होता है, वाइब्रेशन होता है तो हिलता है। जब स्क्रू टाइट हो जाएगा तो ये हिलेगा नहीं। हटो, गर्म हो जाता है ना उधर।
ये छू गया ना,
अरे कहा है छू गया भाई, ऐसा काहे पकड़ लियो। अब उसके बाद ये वैक्यूम की मोटर है, इसको हम लगा देंगे इसमें से, वैसे मशीन को हम लोग पैक कर देंगे। इसमें इस तरीके से पेंच लगे होते हैं जो हमारे बॉडी को कवर करते हैं, बॉडी को पकड़ते हैं।
यहीं लगा दो, एक यहाँ लगा दो, एक यहाँ लगा दो, बस।
ये साइड के नहीं लगाओगे ना तो जब मशीन चलती है तो बन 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 बोलती है।
यही नहीं इसमें थोड़ी थी
थे ही नहीं तो फिर क्या काम होगा, थे ही नहीं तो काम चलाना पड़ेगा और क्या। हम लोग हम लोग फाइनली इसको टेस्ट करेंगे।
हो गई।
मोटर बन गई है, चालू हो गया। अब ये मेरा खुद का मोबाइल फ़ोन है, इसी पे तुमको काम्बो कटिंग करके प्रैक्टिकल करके दिखाते हैं। इसको हमने ऐसे रखा,
बाहर से कर दी।
ठीक है, ये हमारा वैक्यूम बन गया। बस इससे ज़्यादा प्रैक्टिकल मत देखो वरना मेरा मोबाइल चला जाएगा। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोगों ने सीखा है कि कैसे हम लोग एस एम पी एस को चेंज कर सकते हैं। और आप लोगों के अगर सेपरेटर मशीन ख़राब हो जाती है तो कोई परेशान होने की बात नहीं है, आप आसानी से उसको एस एम पी एस को चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो में बने रहने के लिए thank you दोस्तों।